आज के इस वीडियो में दिखाए गए सभी दृश्य VALMIKINAGAR के हैं। अगर वीडियो से किसी को कोई आपत्ति है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाकर आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel K R entertainment only पर। आज आप सभी को हम लेकर चलते हैं VALMIKINAGAR यानी कि त्रिवेणी जी, जिसे भैंसालोटन के नाम से भी जाना जाता है, और वहां पर कुछ जगह और कुछ चीज़ें दिखाएंगे और उसके बारे में बताएंगे, जैसे कि बैरेज पुल जो कि इंडिया और नेपाल के बॉर्डर है, इंडिया को नेपाल से जोड़ता है, और इको पार्क, झूला पुल और कौलेश्वर धाम।
अपने घर से निकले हुए हैं, VALMIKINAGAR के लिए रवाना हो चुके हैं।
तथा इस तरह के अन्य और कई जगह दिखाएंगे और उसके बारे में बताएंगे, पूरी विस्तार से दिखाएंगे आपको।
हमारा घर जो है VALMIKINAGAR से 22 किलोमीटर पहले है।
चलिए हम चलते हैं वीडियो की तरफ। अभी हम यह मेन रोड है जो कि जंगल के बीचों बीच से होकर गुजरता है VALMIKINAGAR के लिए। यह मुख्य रोड है, मेन रोड है जो कि VALMIKINAGAR से पटना तक डायरेक्ट जाती है। तो दोस्तों आज हम चल पड़े हैं अपने निजी सवारी से VALMIKINAGAR की सैर करने के लिए। तो दोस्तों अगर आप भी यहाँ पर आना चाहते हैं, VALMIKINAGAR की सैर करना चाहते हैं, तो आप लोग अपने किसी भी सवारी से यहाँ पर आसानी से आ सकते हैं। VALMIKINAGAR जाते हुए रास्ते में आपको कई छोटे बड़े गांव मिलेंगे, जैसे कि आप सभी वीडियो में देख पा रहे होंगे। यहाँ पर आप किसी भी मौसम में अपने पूरे फैमिली के साथ आ सकते हैं। VALMIKINAGAR में पर्यटकों के ठहरने के लिए उत्तम व्यवस्था किया गया है। डेली के डेली लोग वहाँ पर हज़ारों की संख्या में पहुँचते हैं। यहाँ तक कि सिर्फ अपने bihar राज्य के ही नहीं बल्कि देश विदेश से भी लोग आते हैं, विदेश से भी आते हैं। नेपाल पर, वहाँ पर बगल में ही नेपाल है, वहाँ से भी लोग आते हैं दर्शन के लिए, घूमने के लिए। वहाँ पर कई तरह के जगह हैं घूमने के लिए, जैसे कि वाल्मीकि आश्रम, जटाशंकर मंदिर, नरदेवि मंदिर, इको पार्क, झूला पुल और भी कई तरह के शीश महल। सबसे विशेष वहाँ का है शीश महल। उसके बाद भी और भी कई जगह हैं, अन्य जगह हैं जहाँ पे आप लोग खूब आसानी से पूरे विस्तार से अच्छे से घूम सकते हैं, फिर सकते हैं और वहाँ का आनंद उठा सकते हैं। अभी हम VALMIKINAgar से 10-15 किलोमीटर पीछे हैं, बस कुछ ही देर में वहाँ पर पहुँचने वाले हैं, फिर वहाँ के सभी दृश्य आपको दिखाएंगे।
दोस्तों, अब हम पहुंचने वाले हैं VALMIKINAGAR। VALMIKINAGAR पहुंचने से पहले तीन आरटी पुल के पास से होकर गुजरेंगे, जो कि VALMIKINAGAR में पड़ता है। दोस्तों, अब हम सभी VALMIKINAGAR में प्रवेश कर चुके हैं। अब यहाँ से नज़ारा शुरू होता है। यह है आपको तीन आडी पुल। तीन आडी पुल के पहले का जो चौराहा है वहाँ का यह सभी दृश्य है। दोस्तों, अब आप लोग सामने की तरफ देख पाएंगे VALMIKINAGAR का बोर्ड लगा हुआ है।
और यहाँ से बैरेज पुल एक किलोमीटर है। देखिए बोर्ड लगा है, वहाँ पर लिखा गया है बैरेज पुल एक किलोमीटर। और अब हम तीन आड़ी चौक पे हैं। यहाँ से हम बाएं की तरफ मुड़ेंगे, डायरेक्ट पहले सबसे पहले शुरू करेंगे बैरेज पुल की तरफ से, आपको घुमाना शुरू करेंगे। देखिए यहाँ से ये सड़क हो गया, घूम जाएगा बैरेज पुल की तरफ, जो कि तीन आड़ी पुल से सीधा जाता है बैरेज पुल पर। और तीन आड़ी पुल से यहाँ पर एक किलोमीटर पड़ता है बैरेज पुल, जो कि इंडिया को नेपाल से जोड़ता है। देखिए कितना अच्छा नज़ारा दिख रहा है, कितना सुंदर नज़ारा है यहाँ पर देखने के लिए। दोस्तों बगल में जो आप नदी देख रहे हैं, यह बैरेज पुल से निकल कर आया हुआ है। इसमें पानी के साथ में लकड़ी दह कर आते हैं, बह कर आते हैं, जिसे लोग क्या करते हैं कि छान करके साइड पर रख के सुखाते हैं और उसके बाद उसे जलावन के रूप में उपयोग करते हैं। देखिए यहाँ पर सभी लोग लकड़ी छान कर रखे हुए हैं साइड में। अभी तत्काल में नहर में पानी बंद कर दिया गया है, यहाँ पे सब लकड़ी पड़ा हुआ है। तो दोस्तों अब हम पहुंच चुके हैं बैरेज पुल के पास, जो कि इंडिया को नेपाल से जोड़ता है। और देखिए यह सामने आपको बैरेज पुल दिखाई देगा। इसमें कुल छत्तीस पाए हैं और यह जो पुल है इंडिया और नेपाल का बॉर्डर है। अभी यह तत्काल में बंद कर दिया गया है लॉकडाउन की वजह से। लॉकडाउन की वजह से हमको लग रहा है कि एक साल से ऊपर हो गया जो कि बंद पड़ा है। हो सकता है इसे कुछ दिनों में खोल दिया जाए। अब हम अपने गाड़ी को एक साइड में पहले पार्क कर लें, उसके बाद से हम फिर बताते हैं आप सभी को। अभी हम बैरेज पुल पे हैं और इधर दाहिने साइड पे रुके हुए हैं।
यह दृश्य जो आप देख पा रहे हैं यह है बैरेज पुल के दाहिने साइड का। यहाँ पे कई सारे पेड़ पौधे लगाए गए हैं और कितनी अच्छी हरियाली फैली हुई है, कितना सुंदर दृश्य दिख रहा है ना। सामने आपको जो नदी बह रहा है बैरेज पुल पे, और वहाँ पे हिमालय पर्वत दिख रहा है, जरा सा जूम कर दे रहे हैं, देखिए कितना अच्छा दृश्य दिख रहा है, कितना सुंदर दृश्य दिख रहा है यह। और यह नदी जो बह रही है। अब ये दृश्य है आपका जो सामने की तरफ थोड़ा जूम कर दे रहे हैं, जिधर से नदी आती है उधर से नदी निकल कर आ रही है और इधर आपको चला जाएगा सब निकल कर। देखिए वहाँ पर बैरेज पुल के आपको सारे पाए नज़र आ रहे होंगे। यही पुल है जो कि भारत को नेपाल से जोड़ता है और उस साइड में जाइएगा तो उधर शीश महल आपको हो जाएगा। और ये अब चलिए चलते हैं थोड़ा पुल की तरफ, नज़दीक से थोड़ा आप सभी को दिखा दें कितना सुंदर दृश्य दिख रहा है, कितना अच्छा लग रहा है। ये हो गया आपका पुल के अगल बगल का दृश्य। यहाँ पर अभी पूरी सुन सन्नाटा दिख रही है, कोई दिखाई नहीं दे रहा है जिससे हम बातचीत करें। यहाँ देखिए नीचे जो पाया है जिसपे फाटक लगाया गया है पानी को रोकने के लिए, वहाँ पर पानी बह रहा है। यह फाटक उठा दिया जाएगा तो पानी इधर से निकलकर और दूसरे नहर की तरफ चला जाएगा। यानी दूसरे नहर में अगर पानी छोड़ना होगा तो ये नहर जो आप देख रहे हैं, पाया देख रहे हैं नीचे की तरफ, उसे अभी बंद कर दिया गया है। पानी खोलना होगा तो इसे उठा दिया जाएगा। वहाँ पर नीचे अभी सब कचरा भरा पड़ा है, पानी अभी तत्काल बंद है, पानी खोला जाएगा सब साफ हो जाएगा। तो देखिए आप सामने वहाँ पर बैरेज पुल देख पा रहे होंगे, कितना सुंदर नज़ारा दिख रहा है। वहाँ पे सभी के सभी पायों पर कैमरा लगा दिया गया है जिससे कि पानी का अनुमान लग सके कि पानी कब घट रहा है और कब बढ़ रहा है। फाटक यह फाटक बंद होने की वजह से अभी नहर में पानी नहीं है। ये जो नदी है इसमें से पानी इधर से फाटक बंद कर दिया गया है, जिसके वजह से पानी और भी नहर में नहीं। देखिए यहाँ पे नहर में एक भी पानी नहीं है क्योंकि यहाँ से फाटक बंद था इसलिए। अब आपको एक और दृश्य दिखाते हैं। यहाँ पे यह दूसरा फाटक है। दोस्तों हम आप सभी को एक ऐसा नज़ारा दिखाएंगे जिसे आप लोग देखकर दंग रह जाएंगे। यह देखिए बच्चे जो कि अपनी जान को जोखिम में डालकर नीचे फाटक पर उतरे हुए हैं, ऊपर से उतना नीचे उतर चुके हैं सिर्फ लकड़ी चुनने के लिए। उस लकड़ी को ले जाकर वो लोग या तो जलावन में उपयोग करेंगे और नहीं तो बेच देंगे। कितना हिम्मत है इन लोगों के अंदर। देखिए उतने नीचे फाटक पर उतरकर और वहाँ से लकड़ी चुन रहे हैं। यह हो गया आपको फाटक मेन पाया जो है वहाँ से फाटक उठा हुआ है पूरा और वहाँ से पानी उस साइड में बह रहा है। यानी कि अब यही होते हुए चला जाएगा आपको पनियावा यानी कि सितौनी पुल होते हुए आगे की तरफ बढ़ जाएगा।
यहाँ से इस नदी पे आपको पानी की मात्रा बहुत अधिक मिलती है। जब पूरे फाटक उठा दिए जाते हैं तो अगल बगल के जितने भी छोटे बड़े गांव होते हैं सभी गांवों में बाढ़ की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, जिससे कि अगल बगल के सभी गांव में बाढ़ आ जाते हैं। और ऐसा कब किया जाता है तो सिर्फ बारिश के दिनों में, बरसात के टाइम में, क्योंकि बारिश अधिक होती है, पानी अधिक आता है, जिसके वजह से फाटक उठाना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर हम ज़्यादा टाइम तक पानी को रोक भी नहीं सकते हैं। देखिए कितना अधिक पानी यहाँ पे बह रही है और पूरे स्पीड से पानी चल रही है। तो दोस्तों यह था अभी हमारा बैरेज पुल। आपको यह बैरेज पुल कैसा लगा, यहाँ का दृश्य कैसा लगा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब हम चलते हैं दूसरे जगह, और भी आगे कई दृश्य देखने हैं अभी। तो दोस्तों अब हम चलते हैं अपने गाड़ी की तरफ और अब गाड़ी में बैठ चुके हैं। आपको एक और छोटा सा इंटरटेनमेंट का नज़ारा दिखा रहे हैं। यह जो आप देख रहे हैं हमारी भतीजी है, यानी कि नाइसी है, जो कि अभी ड्राइविंग सीट पर बैठी हुई है और स्टीयरिंग को संभाल रही है। देखिए यह छोटी सी बच्ची कितनी अच्छी से स्टीयरिंग को संभाल रही है और किस प्रकार से उसे घुमा रही है। बहुत नटखट बच्ची है। या देखिए आपको बैराज पुल से थोड़ा और आगे बढ़ने की तरफ हम चलते हैं, अब झूला पुल की तरफ, यानी कि इको पार्क की तरफ चलेंगे। तो दोस्तों इको पार्क जाने से पहले का थोड़ा सा बहुत जो दृश्य है उसे भी हम लोग देख लें। चलिए गाड़ी को थोड़ा रोड से साइड उतार कर हम नीचे ले चलते हैं। वो आप लोग जो सामने हिमालय पर्वत दिख रहे हैं, कितना अच्छा दृश्य दिख रहा है ना, काला काला पूरा दिख रहा है। यहाँ पर हम आपको एक स्टीमर नाव दिखाते हैं, जिससे कि इस नदी में उतरकर इसी स्टीमर से बैठकर सैर किया जाता है, घूमा जाता है चारों तरफ। उसके भाड़े लगते हैं, कुछ पैसे देने पड़ते हैं और उसके बाद से हम लोग आसानी से सैर कर सकते हैं। अब हम आ चुके हैं यहाँ पे साइड में। यहाँ से देखिए बैरेज पुल किस तरह से दिख रहा है, कितना अच्छा दृश्य दिख रहा है। और वो है उस साइड का, नेपाल साइड का, वो सामने वाला जितना भी दृश्य दिख रहा है आपको सभी के नेपाल साइड के हैं, यानी कि इंडिया में नहीं है। और वहाँ पे हो गया आपको कुछ घर और मंदिर दिखाई पड़ रहे हैं। यहाँ पर भी लोग लकड़ी को छान छान कर साइड में रखे हुए हैं सूखने के लिए। अब ये देखिए, यह है नदी के किनारे स्थित है और यहाँ पर एक छोटा सा ऊंचा पर्वत जैसे दिखाई दे रहा है आपको।
कितना अच्छा दृश्य दिख रहा है। वहाँ पे उस पर्वत के ऊपर भी एक छोटा सा घर बना दिया गया है और यही जो किनारे से आपको रास्ता दिखाई दे रहा है सीधा, यह चला जाएगा आपको कौलेश्वर धाम तक, जो कि सीधे एकदम कौलेश्वर धाम तक जाएगा। यह रास्ता आपको नीचे ही नीचे नदी के किनारे से होते हुए बहुत अच्छा पार्क, अभी यहाँ पे कच्ची दिख रहा है, आगे से पूरा पक्का हो चुका है, टाइल्स लगा दिए गए हैं। यह रास्ता आपको सीधे लेकर चला जाएगा कौलेश्वर धाम। अब चलिए आगे चलते हैं। अब हम आ चुके हैं दोस्तों, तो दोस्तों अब हम आ चुके हैं इको पार्क के पास। ये जो देख रहे हैं सामने दृश्य दिख रहा है, इको पार्क का दृश्य है। अंदर नहीं जा सकते हैं क्योंकि अभी बंद कर दिया गया है लॉकडाउन की वजह से, इसलिए हम आप सभी को बाहर से ही दिखा दे रहे हैं। अगर आप लोग इसे अच्छे से देखना चाहते हैं, पूरे विस्तार से देखना चाहते हैं, अंदर का दृश्य देखना चाहते हैं, तो इसका पूरा वीडियो हम पहले बना चुके हैं। आप हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं, या तो हम फिर डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल देंगे, वहाँ से आप लोग इसे पूरा विस्तार से अंदर की पूरे दृश्य को देख सकते हैं। और आगे की तरफ थोड़ा बहुत हम बढ़ते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है यहाँ पे, बहुत सुंदर दृश्य है और इतना अच्छा लगता है कि आप सारे दुख दर्द को कुछ देर कुछ समय के लिए भूल जाइएगा। अब हम पहुँच चुके हैं झूला पुल के पास। सबसे पहले गाड़ी को पार्क कर लें, उसके बाद से आपको दिखाते हैं। आ चुके हैं हम लोग दोस्तों झूला पुल के पास। अभी यह भी बंद है लॉकडाउन की वजह से। और यह है झूला पुल के बगल का दृश्य, जो कि नीचे आप लोग देख पा रहे होंगे पूरी खाई की तरह है। और वह नदी जो सामने से आ रही है, यही है जो बैरेज पुल पर जाएगी और पूरा का पूरा पानी वहाँ से फाटक से होकर उस साइड में निकल जाएगी। कितना अच्छा दृश्य दिख रहा है ना। नीचे जो खाई की तरफ देख रहे हैं उधर भी चला जाए थोड़ा बहुत। चलिए हम नीचे उतरते हैं। यहाँ पे कुछ और भी लोग हैं जो घूमने के लिए आए हुए हैं। आपको यहाँ पर बराबर हज़ारों की लोग संख्या में लोग दिखेंगे। बहुत सारे लोग यहाँ पर आते हैं। सभी लोग यहाँ पे आराम से नीचे उतर रहे हैं ताकि नीचे फिसल कर गिर न जाएं। यहाँ पर देखिए कितने आराम से लोग उतर रहे हैं। यह है झूला पुल, ये जो आपको साइड में दिखाई दे रहा है, अभी बंद पड़ा हुआ है। और यह है सामने का दृश्य। यही देखिए यहाँ से पूरा सड़क बन चुका है नदी के एकदम किनारे किनारे, और यह सीधा आपको बना दिया गया है। साइड में रेलिंग भी बना दिया गया है ताकि कोई नीचे ना गिर पाए। और यह सीधा रास्ता आपको चला जाएगा कौलेश्वर धाम। यह रास्ता आपको नदी के किनारे और झूला पुल के बगल में यानी नीचे नीचे ही बनाया गया है। कितना सुंदर दृश्य दिख रहा है यहाँ पे, कितना अजीब दिख रहा है, आप लोग देख पा रहे होंगे कितना अच्छा लग रहा है। और वो सामने दिख रहे हैं सारे के सारे पहाड़ दिख रहे हैं, पर्वत दिख रहे हैं। यहाँ पर लोग आए हैं, पूरा मस्ती करेंगे, एंजॉय करेंगे, फिर उसके बाद से आगे की तरफ घूमेंगे। कितना अच्छा जगह लग रहा है। साइड में जंगल और एक साइड में नदी और बीच में सड़क बना दिया गया है। दाहिने साइड में आप जो देख पा रहे हैं ऊंचे पहाड़ की तरफ बनाया गया है, वह अभी नया नया भराया हुआ है, भरान किया गया है मिट्टी को भर के, और ऊंचा पर्वत बना दिया गया है और नीचे पार्क बना दिया गया है जिससे कि लोगों को घूमने में सुविधा हो। और यहाँ पे कितना अच्छा बांध बांध दिया गया है जिससे कि पानी कभी इस रास्ते को काट काट ना पाए। सभी लोग एंजॉय करते हुए एकदम आगे की तरफ बढ़ रहे हैं, चल रहे हैं लोग कौलेश्वर धाम की तरफ। आगे आपको कौलेश्वर धाम है।
यार धूप तो बहुत तेज़ हुई है, इतना जोर का धूप हुआ है, पसीना निकल रहा है पूरा। सामने आपको कई छोटे बड़े पर्वत दिखाई दे रहे होंगे, पहाड़ दिखाई दे रहे होंगे। उन्हीं पहाड़ों के बीच से निकल कर यह नदी आई हुई है और उधर से ही आपको पानी आता है। उधर सामने आप लोग देख पा रहे होंगे कई पर्वत दिखाई दे रहे हैं। और हम पहुंचने वाले हैं कौलेश्वर धाम की तरफ। अब हम आ चुके हैं कौलेश्वर धाम। यह जो दृश्य देख रहे हैं कौलेश्वर मंदिर के पीछे का है। वहाँ पर पेड़ पर एक सीढ़ी बना दिया गया है जिसके द्वारा हम लोग ऊपर पेड़ पर चढ़ सकते हैं और चढ़कर एंजॉय कर सकते हैं। यह जितने भी दृश्य दिख रहे हैं सभी के सभी कौलेश्वर मंदिर के पीछे का हिस्सा है। यह देखिए सीधे का सीधे रास्ता आपको पहुंच गया कौलेश्वर मंदिर। सामने जो आप दृश्य देख रहे हैं वह नेपाल का है। वहाँ पर लोग पूजा पाठ करते हैं, मंदिर बना हुआ है।